सावधान और सतर्क हो जाइए आप, क्योंकि तेजी से बदलते समय के साथ साइबर अपराधी लगातार आपको झांसा देकर रुपए ठगने का ट्रेंड बदल रहे हैं। वो पुलिस और दूसरी जांच एजेंसियों के लिए बड़ी चुनौती बनते जा रहे हैं। साइबर अपराधियों ने रुपयों की ठगी के लिए अब जो तरीका अपनाया है वो और शातिराना है। शातिर अपराधियों ने AnyDesk और TeamViewer जैसे मोबाइल ऐप को अपना नया हथियार बनाया है। अपने रिवॉर्ड्स जीता है। इस नाम पर साइबर अपराधी लोगों के मोबाइल पर एसएमएस भेज रहे हैं, उन्हें कॉल कर रहे हैं। रिवॉर्ड्स के रुपए लेने के लिए लोगों को ऐप डाउनलोड करने को कह रहे हैं। जिन लोगों को साइबर अपराधी अपना शिकार बना रहे हैं, उनसे फोन पर एक से डेढ़ घंटे तक बात करते हैं। ऐप डाउनलोड होते ही जिस व्यक्ति से वो बात कर रहे होते हैं, उनके मोबाइल को हैक कर लेते हैं। इसके बाद मोबाइल से सारी डिटेल्स निकाल लेते हैं। फिर बगैर ओटीपी आए लोगों के डेबिट और क्रेडिट कार्ड वाले अकाउंट से रुपयों की निकासी कर लेते हैं या कीमती सामानों की शॉपिंग कर लेते हैं। पिछले कुछ दिनों में बिहार के अंदर ऐप के जरिए लोगों से ठगी के कई मामले सामने आए हैं, जो थानों की पुलिस के साथ ही सीधे तौर पर आर्थिक अपराध शाखा ईओयू के तहत साइबर सेल के पास पहुंची है, जिनकी जांच शुरू कर दी गई है। साथ ही लोगों को साइबर अपराधियों का शिकार होने से बचाने के लिए ईओयू की टीम अलग-अलग तरीकों से जागरूक करने में जुटी है। साइबर अपराधियों के इस नए ट्रेंड के शिकार तो कई लोग हुए हैं, पर इनमें पांच लोगों के केस सामने आए हैं। इनमें एक हाउसवाइफ से लेकर रिटायर्ड सिविल सर्जन तक शामिल है, जिन्हें झांसा देकर शातिरों ने उनके अकाउंट से हजारों लेकर लाखों रुपए तक निकाल लिए। ठगी के लिए शिकार अब परेशान है, उन्हें उनके रुपए वापस चाहिए, मगर इसमें बैंक तो छोड़ दीजिए, थानों की पुलिस भी ठगी के शिकार लोगों की मदद सही तरीके से नहीं कर पा रही है। अब ये सभी ईओयू के साइबर सेल के सहारे हैं। ममता कुमारी एक हाउसवाइफ है, पटना में जकनपुर थाना के तहत बिग्रहपुर में रहती है। एक्सिस बैंक में इनका अकाउंट है। साइबर अपराधियों ने पहले इनके सेविंग अकाउंट के डेबिट क्रेडिट कार्ड से अंठानवे हजार रुपए निकाले। हाल में ही उनके पति ने एक जमीन बेची थी, उसी के रुपए अकाउंट में थे। फिर कुछ देर बाद ही मंथ के क्रेडिट कार्ड से अस्सी हजार सात सौ संतावन रुपए की निकासी कर ली गई। ममता के साथ जो घटना हुई वो 20 अप्रैल की है। इनके अनुसार मोबाइल नंबर nine six four seven eight four zero six zero eight से उनके मोबाइल पर एक एसएमएस आया था। फिर दोपहर साढ़े बारह बजे के करीब मोबाइल number seven five five seven eight seven seven two six two से एक लड़की ने कॉल करके बात की। उसने रिवॉर्ड के रुपए पाने के लिए पहले ऐप डाउनलोड करने, सीनियर का कॉल आने पर उनसे बात कर डिटेल्स देने को कहा। कुछ देर बाद ही नंबर पर प्लस एक आठ सात पाँच डबल शून्य डबल पाँच डबल पाँच से कॉल आया भी। खुद को सीनियर अधिकारी बता एक घंटे से भी अधिक देरी तक उसने बात की, ऐप डाउनलोड कराया और काफी कुछ पूछा। इसके बाद ही बगैर ओटीपी आए रुपए निकाल निकाल लिए गए। ठगी की शिकार हुई ममता को समझ नहीं आया कि वो करे तो क्या करे।
सबसे पहले उसने बैंक के कस्टमर केयर को कॉल किया। पूरा मामला बताने पर जवाब मिला कि रुपए आपको भरने पड़ेंगे। जब बैंक के ब्रांच जाकर पता की तो वहां से भी मदद नहीं मिली उसको। कहा गया कि आपने ओटीपी शेयर किया होगा, जबकि ममता का दावा है कि उसने ऐसा कुछ भी नहीं किया। फिर वो जक्कनपुर थाना गई। मदद करने की जगह पुलिस ने उसे मानसिक तौर पर परेशान ही किया। एक दो बार नहीं बल्कि उससे चार चार बार एप्लीकेशन लिखवाया गया और बदलवाया गया। ममता के अनुसार मोबाइल नंबर आठ शून्य पाँच एक दो सात शून्य एक चार सात पर शातिर का व्हाट्सएप दिखता है। इसके डीपी पर एक्सिस बैंक का लोगो लगा हुआ है। वो बार बार ऑनलाइन भी होता है। साइबर सेल के अनुसार रोहतास जिले के चेनारी में एक retired civil surgeon doctor Akram Ali रहते हैं। नवंबर 2021 में साइबर अपराधियों ने इनके अकाउंट से बीस लाख पच्चीस हजार रुपयों की निकासी की थी। हालांकि इसमें से 10 लाख रुपए गलती से उनकी वाइफ के अकाउंट में आ गया था, जबकि 10 लाख से अधिक रुपए अब तक नहीं मिले हैं। इन्हें भी ऐप डाउनलोड के नाम पर ही ठगा गया था। इस मामले में चेनारी थाना में केस भी दर्ज है। इन्हीं के तरह पटना में राजीव नगर की रहने वाली शीतल आनंद के अकाउंट से उनतीस हजार, बोरिंग केनाल रोड के रहने वाले पटना यूनिवर्सिटी के रिटायर्ड प्रोफेसर उमेश मिश्रा के अकाउंट से सत्तर हजार और सुल्तानगंज की रहने वाली कलावती शर्मा के अकाउंट से एक लाख रुपए की निकासी हो गई है। फिलहाल इन सभी के मामले में जांच चल रही है। तो मेरा नाम आदित्य है, आप the panchayat देख रहे थे। अगर आप इस वीडियो को यूट्यूब पर देख रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें ताकि लोग सतर्क रहे और सावधान रहे और ऐसा गलती कोई दोबारा न करे। तो आप बने रहिए the panchayat के साथ। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
The panchayat को सब्सक्राइब कीजिए और स्वतंत्र पत्रकारिता को आगे बढ़ाइए।